हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ एक क्यूट सा One piece या फिर शॉर्ट फ्रॉक। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ये 2 मीटर फैब्रिक लिया है, इसे हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले घेर वाले पार्ट को हम कट करेंगे, जिसके लिए मैंने इसको ऐसे डबल फोल्ड कर रखा है और मैं 20 इंच पर एक मार्क लगाऊंगी। मार्क लगाने के बाद मैं इस पर लाइन ड्रॉ करूँगी और इसे सीधे सीधे कट कर लूँगी।
अब मैं बॉडी वाला पार्ट कट करूंगी। उसके लिए हमने बचा हुआ कपड़ा लेना है, जिसकी लेंथ हमको लेनी है 16 इंच और ब्रेथ लेनी है 21 इंचेस। 21 इंचेस पे मार्क लगाकर मैं इसे सीधे सीधे काट लूँगी और उसके बाद हम इसे सीधा रख लेंगे। अब हम इसके बीचों बीच इलास्टिक लगाएंगे, इसलिए थोड़ा छोटा हो जाएगा। इलास्टिक लगाने के बाद ये 10 इंच रहना चाहिए।
अब हम ऊपर बांधने के लिए स्ट्रिप्स कट करेंगे, जिसकी लेंथ होगी 19 इंचेस और चौड़ाई होगी 3 इंचेस। अब हम ऐसी 4 स्ट्रिप कट करेंगे क्योंकि हमें 2 आगे और 2 पीछे लगानी है। सेम इक्वल पार्ट्स में इसको कट कर लेना है और जब हम इसको कट कर लेंगे तो ऊपर से इसको इस तरह से भी काटना है ताकि वो अच्छा लगेगा देखने में। अब हम इसकी सिलाई स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको दोनों ऊपर वाले पार्ट लेने हैं और जो ऊपर का जो किनारे वाला साइड होता है उसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। आगे की तरफ भी हमको सेम अंदर की तरफ फोल्ड करना है, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही करना है आपको भी। और पीछे वाला जो हिस्सा होगा उसे भी बिल्कुल ऐसे की ऐसे ही हमें सिलाई लगा लेनी है। अब हम क्या करेंगे, जो आगे वाला पार्ट है उसे बीच में से इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक मार्क लगाएंगे चौक से, बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में लगाना है। मार्क लगाने के बाद इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर हम इलास्टिक को लगा लेंगे। अब इलास्टिक ऐसे लगाना है कि कपड़ा हमको नहीं खींचना है, सिर्फ इलास्टिक को खींचना है, जिससे क्या होगा इसमें अपने आप ही सलवट आ जाएंगे। इलास्टिक खींचने के बाद ये कपड़ा कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये जो कपड़ा है, अब देखो इलास्टिक लगने के बाद यहाँ की जो लेंथ है वो 10 इंचेस रहनी चाहिए। हम इसको मेजर कर लेंगे यहाँ से, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। हमने बीच में से इसको नाप लिया, ये बिल्कुल 10 इंचेस है। अब हम साइड में इस तरह से कुछ छोटे छोटे सलवट देंगे, जिससे क्या होगा ये तीनों तरफ से 10 इंचेस 10 इंचेस हो जाएगा। देखिए जिस तरह से मैं छोटे छोटे सलवट दे रही हूँ वैसे ही आपको देने हैं। एक बार बीच में नाप और लेना है इसको कि 10 इंचेस है या नहीं। इस तरह से सेम काम हमको दूसरी साइड भी करना है। यहाँ पे भी हमको इसी तरीके से छोटे छोटे सलवट देने हैं ताकि ये पार्ट पूरा इक्वल हो जाएगा। अब हम पीछे वाला पार्ट लेंगे और उसे आगे वाले पार्ट के बिल्कुल बराबर कट कर लेंगे, क्योंकि हमने शुरुआत में इसको बड़ा कट किया था। अब हम इसको भी 10 इंचेस पर मार्क लगाएंगे और इसको यहाँ से कट कर लेंगे। अब मैं घेर वाले पार्ट की नीचे की साइड्स को फोल्ड कर रही हूँ। जो हमने दो पार्ट कट किए थे ना, उसके जो नीचे जो किनौरी वाली साइड है उसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। देखिए ये मेरा पूरा फोल्ड हो चुका है। ये कुछ फोल्ड होने के बाद इस तरीके से दिखाई देगा। अब हम क्या करेंगे, इसी कपड़े को लेंगे और ऊपर की तरफ एक मोटा वाला टाका लगा लेंगे, जो कि हमें सीधा सीधा लगाना है सिंगल कपड़े के ऊपर। देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इसको कट करने के बाद इनमें से एक धागा कोई लेंगे और उसको बिल्कुल धीरे धीरे खींचना है। कोई भी एक धागा ले लेना, फिर धीरे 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 खींचना। उससे क्या होगा, इसमें छोटे छोटे सलवट आ जाएंगे, जिससे ये घेर अच्छा आएगा। हमें यहाँ पे इलास्टिक नहीं लगाना है, इस तरह से सलवट ही लगाने हैं।
उसके बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। देखिए अब क्या करना है, दोनों पार्ट को हमें इस तरीके से ही रेडी कर लेना है। फिर अब ये मैंने अस्तर लिया है, अस्तर हमें लेना है 11 इंचेस की इसकी लेंथ लेनी है और उसके बाद इसकी जो ब्रिथ लेनी है ये लेनी है हमको 35 इंचेस तक। देखिए जिस तरीके से मैं नाप रही हूँ इसको 35 इंचेस पर ये आएगा। अब ये कपड़ा डबल है तो 35 और 35 70 इंचेस हो जाएंगे। और अब हमें केन लेनी है, केन हमें 7 इंच की इसकी लेंथ लेनी है और ब्रिथ जो हमने 70 इंच का वो जो अस्तर लिया था ना उससे थोड़ी ज़्यादा ही लेनी है, 90 तक ले लेना। अब इस तरीके से केन को अस्तर के अंदर अटैच कर देना है, छोटे छोटे सलवट देते जाने हैं जब तक कि ये कंप्लीट ना हो जाए। अब हम स्ट्रिप्स बनाएंगे। स्ट्रिप्स बनाने के लिए चारों स्ट्रिप ले लेनी है और उसको इस तरीके से सिलाई कर देनी है जैसे कि मैं कर रही हूँ। सिलाई हो जाने के बाद हम क्या करेंगे, इन चारों ही स्ट्रिप्स को इस तरह से उलट देंगे। स्ट्रिप्स में एक चीज़ ध्यान रखनी है, ऊपर की तरफ थोड़ा चौड़ा रखना है और नीचे की तरफ सकड़ी सिलाई करनी है। देखिए कुछ इस तरीके से। अब मैं इसे सीधा कर लूँगी इस डंडी की सहायता से। देखिए इस तरीके से ये सीधी हो जाएगी। अब हम चारों ही स्ट्रिप्स इस तरीके से बना लेंगे। चारों स्ट्रिप अब हमें एक एक करके आगे वाले और पीछे वाले पार्ट पर ऐड करनी है। अब हमें स्ट्रिप लगाने के लिए आगे वाले पार्ट पर कुछ मार्किंग करनी पड़ेगी। अब हमें सेंटर से 4 इंच पर एक मार्क लगाना है, जिस तरह से मैं लगा रही हूँ। अब यही मार्क हमें दूसरी साइड भी लगाना है, वो भी सेम 4 इंच का ही रहेगा। देखिए इस तरीके से लगाना है। अब हम यहाँ पे मार्क लगाने के बाद पीछे वाला पार्ट लेंगे और उसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ पे जैसे हमने आगे 4 इंच पर मार्क लगाया था वैसे ही हमें पीछे भी 4 इंच पर मार्क लगाना है, सेंटर से 4 इंच पर। अब हम 4 इंच वाले मार्क पर एक एक करके स्ट्रिप डबल बार टाका लगाकर स्टिच कर देंगे। देखिए मैं डबल बार सिलाई लगा रही हूँ इसके ऊपर ताकि ये पक्का हो जाएगा। ये मैंने दोनों आगे की स्ट्रिप लगा दी है। अब मैं ये दोनों पीछे की भी लगाऊंगी, आपको भी इसी तरीके से लगानी है। अब हम जो एक्स्ट्रा धागा था उसे कट कर लेंगे और आगे और पीछे वाला जो पार्ट है उसे एक साथ रखकर साइड की सिलाई लगा देंगे। साइड में से आपको अपने अकॉर्डिंग फिट कर लेना है। मैं अपने अकॉर्डिंग फिट कर रही हूँ जैसे आपको इस वीडियो में दिखाई दे रहा होगा। देखिए ये मेरी साइड फिटिंग हो गई है। अब मैं क्या करूँगी, मेरे जो नीचे वाला पार्ट था मतलब कि जो घेर वाला पार्ट था उनको साइडों में से अटैच कर लूँगी, क्योंकि ये साइडों में से दो अलग अलग हो रखे थे, कपड़ा थोड़ा वैसे ही था। तो अब मैं इसको साइड में से ऐड कर लूँगी। देखिए इस तरीके से मुझे ऐड करना है। अब जब तक मैं इसकी सिलाई लगा रही हूँ तब तक आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको शॉर्ट One Piece पहनना ज़्यादा पसंद है कि लॉन्ग One Piece, और अगर लॉन्ग One Piece पहनना पसंद है तो क्या मुझे उसकी वीडियो लानी चाहिए, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे दोनों घेर वाले पार्ट जुड़ गए हैं। अब मैं जो मेरा अस्तर है उसे घेर वाले पार्ट पर धीरे धीरे से अटैच करूँगी। देखिए जैसे मैं छोटे छोटे सलवट भरकर अटैच कर रही हूँ वैसे ही आपको भी करना है। इसमें केन भी अटैच है। अब मैं मेरा ऊपर वाला बॉडी वाला पार्ट और नीचे वाला घेर वाला पार्ट दोनों को साथ में जोड़ दूँगी ताकि ये दोनों अटैच हो जाएंगे। देखिए धीरे धीरे आपको ऐसे जोड़ लेना है। उसके बाद क्या करना है, इसको इस तरीके से सीधा कर लेना है। ये जुड़ने के बाद इस तरीके से दिखेगा और जो साइड वाली फिटिंग होती है उसे अपने अकॉर्डिंग फिट कर लेना है।
फिट करने के बाद हमारा One Piece बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप कमेंट कर कर ज़रूर बताना आपको ये One Piece कैसा लगा।